बिल्कुल रुई जैसे नरम पनीर के पकौड़े आज हम लोग बना रहे हैं। और मेरे चटोरों कैसे हुआ आप? मेरी मम्मी की recipe है। कभी भी घर में कोई गेस्ट आता है और उनको अगर इम्प्रेस करना हो तो मम्मी ये बनाकर खिलाती है। और अभी तक का रिकॉर्ड है, हमेशा इसकी recipe पूछते हैं गेस्ट। तो आप भी बनाकर खाइएगा। mummy share kar rahi है आज पनीर पकोड़े की recipe. पहले बैटर बनाएंगे, उसके लिए एक कप बेसन ले लीजिए। इसमें फ्लेवर लाना है तो कटा हुआ हरा धनिया, कटी हुई हरी मिर्च, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच अजवाइन और एक चम्मच नमक डालेंगे। अब इसको अच्छी तरह मिक्स कर कर बैटर बनाइए पानी के साथ। इसको फेंटना बहुत अच्छी तरह है दोस्तों, तभी अच्छा pakora बनेगा। इसका जो सीक्रेट इंग्रेडिएंट है वो बाद में डालेंगे। अभी इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देते हैं, तब तक हम लोग चटनी बनाते हैं। ये एक गुच्छी धनिया है जो मम्मी ने मिक्सी में डाल दिया है और इसका आधा आपको पुदीना लेना है, साथ ही में दो हरी मिर्च, आधा चम्मच काला नमक, इसमें एक बड़ा चम्मच बीकानेरी भुजिया या सेव डालेंगे। इसकी जगह आप पीनट्स या फिर काजू भी डाल सकते हो। आधा चम्मच इसमें सफ़ेद नमक डलेगा और आधा नींबू का रस भी। अब ढक्कन लगाकर इसकी चटनी बना लीजिए। भुजिया की वजह से बहुत ही अच्छा टेक्सचर और टेस्ट आता है। चटनी रेडी है, लेकिन अभी बहुत स्ट्रॉन्ग है ये फ्लेवर में। इसमें तीन चार चम्मच घर की दही डालेंगे और अच्छी तरह फेंटेंगे। अपनी बिल्कुल मस्त हरी चटनी रेडी है, होटल जैसी लगेगी बिल्कुल। अब पनीर भी काट लेते हैं। मम्मी ऐसे लंबी लंबी स्टिक्स में इसको कट करती है। ये 200 ग्राम पनीर है, इससे 20 पकोड़े बन जाएंगे। 10 मिनट बाद बेसन और मसाले अच्छी तरह घुल मिल जाते हैं। ये बिल्कुल परफेक्ट लग रहा है। अब हम लोग इसमें अपना सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालते हैं। मस्त सॉफ्ट सॉफ्ट pakora बनाने के लिए आपको बेकिंग पाउडर इस्तेमाल करना है। हम लोग जब सोडा इस्तेमाल करते हैं, खाने का सोडा, तो पकोड़े कुरकुरे बनते हैं। ये बेकिंग पाउडर ज़्यादा नहीं लगेगा, वन फोर्थ टी स्पून। छोटी चुटकी से नापेंगे तो चार चुटकी ये बेकिंग पाउडर है। ये डालकर फिर से अच्छी तरह फेंटिए एक मिनट तक। अगर बैटर आपको ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी मिला सकते हो। बैटर बिल्कुल रेडी है और तेल भी गर्म है, तो चलिए अब पकोड़े बनाते हैं। सात आठ पीस पनीर आप इसमें डालकर कोट कर लीजिए और बैटर बिल्कुल ऐसा होना चाहिए। देखिए पनीर में बेसन लिपटा हुआ है। अब इसको एक एक कर कर डालेंगे और फ्राई करेंगे। मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है। इसमें पनीर को तो ज़्यादा पकाना नहीं है, बस गरम करना है और बेसन को पकाना है। दो मिनट में अपने पकोड़े डबल होकर फूल कर गोल्डन भी हो जाएंगे।
पकौड़े की रंगत ही बिल्कुल बदल चुकी है, गोल्डन ब्राउन हो चुकी है ये, तो अब इनको निकाल लेते हैं। देखिए कितने यम्मी लग रहे हैं। जब भी हम लोग के घर में कोई गेस्ट आता है ना, तो हम लोग ये बनाकर खिलाते हैं और सब खुश होकर खाते हैं और recipe मांगते हैं इसकी हमेशा। आप भी बनाकर ट्राई कीजिएगा। ऐसे ही बाकी के सारे पकौड़े बनाएंगे। ये गर्मा गर्म बहुत नरम रहते हैं, ठंडे होने के बाद भी रुई जैसे नरम रहेंगे, लेकिन गर्मा गर्म का अलग ही मज़ा है। अपने पकौड़े और चटनी दोनों रेडी है। इसमें मैंने चाट मसाला छिड़क दिया और ये पाँच मिनट बाद का सीन है, थोड़े से ठंडे हो चुके हैं। देखिए कितने नरम बने हैं, बिल्कुल स्पॉन्ज बॉल की तरह। इतना सॉफ्ट पकोड़े है दोस्तों ये कि मुंह में बिल्कुल घुल जाएगा। आप ट्राई करिएगा, दीवाने हो जाओगे इसके बिल्कुल। मिलता हूँ जल्द एक और recipe के साथ। घर में रहिए, खुश रहिए और CookingShooking के वीडियोस एंजॉय कीजिए। बाय बाय दोस्तों।